तो आज हम फ्रेंड्स बात करेंगे कि quotex में आप डिपॉजिट कैसे करोगे, TRADING कैसे करना है, सारी प्रोसेस के ऊपर बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप quotex में TRADING कर रहे हो, करना चाहते हो, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है। साथ में डिस्क्रिप्शन पे आपको टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, तो वो आप ज्वाइन कर लेना, जहां पे आप देख सकते हो मैं कई सारे ऐसे कॉल्स हैं जो मैं शेयर करता हूं जिसके थ्रू आप TRADING कर पाओगे। और रिसेंटली हमने यहां पर तीन कॉल शेयर किए थे, यूरो जेपीवाई, यूरो जेपीवाई और यूरो यूएसडी का, जो परफेक्टली श्योर शॉट यहां पर हिट रहा है। तो पहले आपको करना क्या है कि आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है। दूसरा आपको quotex का लिंक आपको मिलेगा, तो वो आप ज्वाइन कर लेना। अब इसका बेनिफिट आपको ये होगा कि आपको कोई भी डिपॉजिट विड्रॉल के कोई भी इशू आते हैं तो वो इंस्टेंट आपके सॉल्व हो जाएंगे जो भी हमारे टीम में होंगे। साथ में आपको डेली दो बार आपको कॉल मिलेंगे, दो बार आपका दो बार यहाँ पर सेशन चलेगा जिसमें आप अच्छी प्रॉफिट भी यहाँ पर बना पाओगे। तो अभी रिसेंटली हमने छोटे-छोटे कुछ ट्रेड लिए हैं जो आप देख सकते हो। आ, पहला जो ट्रेड है सेवन डॉलर का प्रॉफिट है, दूसरा में वन डॉलर का प्रॉफिट है, फिर तीसरे में भी वन डॉलर का प्रॉफिट है। तो ट्रेड कैसे करना है, किस तरह से आपको डिपॉजिट विड्रॉल करना है, ये सारा हम यहाँ पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आप नीचे में देखोगे तो पांच ऑप्शन आपको मिलेगा। पहला ऑप्शन आप यहाँ पर जाओगे तो आपको एक प्रोफाइल जैसा ऑप्शन आपको मिल जाएगा जिसमें लीडर बोर्ड है, सिग्नल है, डिपॉजिट का ऑप्शन है, विड्रॉल का ऑप्शन है। डिपॉजिट के इस ऑप्शन पर आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन शो करेंगे। बाइनेंस पे से आप कर सकते हो, U S D T T R C twenty से कर सकते हो, ई आर सी ट्वेंटी से कर सकते हो, लाइट कॉइन है, बिटकॉइन कैश है, टी आर एक्स है। तो जो भी आपको अच्छा लगे उस हिसाब से आप पेमेंट, अ, डिपॉजिट कर सकते हो। बेटर होगा आप टी आर एक्स से डिपॉजिट करो क्योंकि यहाँ पर फीस आपकी काफ़ी कम कटेगी अगर आप टी आर एक्स से डिपॉजिट करते हो। सपोज आपके पास बाइनेंस है या फिर कुकॉइन है, आपको डिपॉजिट करना है तो टी आर एक्स चूज करोगे तो आपका जो डिपॉजिट फीस होता है जो एक्सचेंज से कटती है वो कम कटेगी। या फिर आप I N R से करना चाहते हो इंडियन रुपीज़ से तो UPI का ऑप्शन है, तो इसके थ्रू भी आप यहाँ पर डिपॉजिट कर सकते हो। लेकिन जो बेस्ट ऑप्शन होगा वो क्रिप्टो होगा, तो आप टी आर एक्स या फिर U S D T T R C twenty के थ्रू डिपॉजिट कर सकते हो। तो जस्ट सपोज कि अगर आपको UPI के थ्रू करना है तो UPI में आपको क्लिक करना है, तो ये डिपॉजिट का ऑप्शन आपको दिखेगा। मिनिमम अमाउंट जो है वो टेन डॉलर है और मैक्सिमम पाँच सौ पाँच डॉलर आप डिपॉजिट कर सकते हो। और to use this option please verify your profile, तो आपको सबसे पहले अपने प्रोफाइल को वेरीफाई करना पड़ेगा तो ही आप UPI से डिपॉजिट कर पाओगे। तो बाकी आप क्रिप्टो से डिपॉजिट कर सकते हो अगर आपका प्रोफाइल वेरीफाई नहीं है तो। तो इसका भी तरीका मैं आपको बता देता हूँ। U S D T T R C twenty में आपको क्लिक करना है और मिनिमम आप फिफ्टी डॉलर डिपॉजिट कर सकते हो, मिनिमम टेन भी कर सकते हो, बट फिफ्टी डॉलर आप डिपॉजिट करोगे तो आपको बोनस भी मिलेगा यहाँ पे, जो मैं आपको भी दिखाऊंगा। तो डिपॉजिट के इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
तो फिर यहाँ पर आपको क्यूआर कोड दिखेगा, इसमें फिर आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा टी आर सी ट्वेंटी। तो डिपॉजिट का ऑप्शन काफ़ी सिंपल है, आप एक दो बार ट्राई करोगे ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। जैसे ही डिपॉजिट होगा तो यहाँ पे कॉपी एड्रेस करके आपको पहले डिपॉजिट कर देना है। जैसे ही डिपॉजिट हो जाएगा तो आपको शो करेगा सारा कुछ कि आपका जो डिपॉजिट था वो यहाँ पर आ चुका है। मतलब डिपॉजिट होने के बाद ज़्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल आपको बैक हो जाना है। जैसे डिपॉजिट करोगे और वहाँ पे देख लेना कंफर्म हो चुका है तो आप बैक हो सकते हो, आपका जो भी आपका डिपॉजिट अमाउंट था वो वॉलेट में शो करेगी। इसके बाद जैसा कि बताया मैंने आपको अपने प्रोफाइल को वेरीफाई करना पड़ेगा। तो ये प्रोफाइल के ऑप्शन पर आपको आना है, first name, last name, date of birth, ये सब डाल देना है। ये सब मैं डालूंगा क्योंकि विड्रॉल के लिए प्रोफाइल वेरीफाई करना ज़रूरी है। अभी मैंने नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी एक अकाउंट मेरा वेरीफाई था, तो मैं दूसरे अकाउंट किसी और मेंबर के थ्रू वेरीफाई करूँगा। तो प्रोफाइल को आप वेरीफाई कर लेना। इसके बाद TRADING के ऊपर बात करें तो सिंपल यहाँ पर आपको क्लिक करना है दूसरे ऑप्शन पे। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आप देख सकते हो ये ग्राफ आपको शो हो रहा है और ये मेरा पर्सनल बैलेंस है 57 डॉलर का। और यहाँ पे डेमो अकाउंट भी मिलता है, तो आप डेमो अकाउंट में भी प्रैक्टिस कर सकते हो जो कि काफ़ी ज़रूरी है। तो डेमो अकाउंट को ये मैंने सिलेक्ट किया है, आप भी इस तरह से डेमो सिलेक्ट कर सकते हो। अब हम TRADING के ऊपर बात करें तो ये आपका टाइमर है जो आप देख सकते हो, यहाँ पर आपका टाइमर चल रहा है ये वाली। तो इस टाइम को जितना आप सिलेक्ट करोगे उतने टाइम में ट्रेड आपका यहाँ पे कट हो जाएगा, मतलब ट्रेड आपकी एंड हो जाएगी। जब सपोज करो कि आपने दो मिनट से सिलेक्ट किया है तो दो मिनट के अंदर में आपका ट्रेड ये यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे पाँच मिनट सेलेक्ट करोगे तो पाँच मिनट के अंदर में आपका ट्रेड यहाँ पे क्लोज होगी, ठीक है। अभी आप देख सकते हो इस ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करोगे तो अपने हिसाब से किसी भी करेंसी को आप चूज कर सकते हो। देख सकते हो ये बहुत सारे करेंसी है, लेकिन जो भी आप करेंसी सिलेक्ट करना वो कम से कम 90% वाला सिलेक्ट करना ताकि आपको प्रॉफिट भी अच्छे हों। इसके बाद आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ये ऑप्शन पे, तो यहाँ पर आपको कैंडल्स मिलेंगे, कितने मिनट के कैंडल पे आपको ट्रेड करना है। अभी आप देख सकते हो वन मिनट मैंने सेलेक्ट किया है, मतलब वन मिनट में एक कैंडल बनेगी। आप दस सेकेंड का भी ले सकते हो या फिर आप थर्टी सेकेंड का भी ले सकते हो या फिर आप फिफ्टीन मिनट का भी ले सकते हो या फिर आप वन डे का भी ले सकते हो। तो अपने हिसाब से आप यहाँ पर चूज कर पाओगे कि कितने मिनट के कैंडल में आपको ट्रेड करनी है। तो मैं पहले अब इसे यहाँ पर वन मिनट का ही कर देता हूँ क्योंकि वन मिनट में हम सबसे ज़्यादा यहाँ पर ट्रेड करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अमाउंट है, आप अपने अमाउंट को माइनस प्लस कर सकते हो जितना भी आपको लगाना है। मिनिमम एक डॉलर या सेवेंटी रुपीज़ आप लगा सकते हो, उससे कम नहीं लगा पाओगे। तो यहाँ पर स्विच करने का ऑप्शन आप देख सकते हो। तो अपने अमाउंट को या तो परसेंटेज में आप लगा सकते हो या फिर आप या फिर आप डॉलर में लगा सकते हो, यूएसडीटी में, यूएसडी में आप लगा सकते हो। तो देख सकते हो ये अभी डॉलर पे मैंने है, आप इसे स्विच करके परसेंटेज में भी आप इसे लगा सकते हो कि पर परसेंट कितना, पर ट्रेड कितने परसेंट का ट्रेड आपको लेना है।
इसके बाद आप आईएनआर में भी ट्रेड कर सकते हो। आपको सिंपल इसमें आपको क्लिक करना है। यहाँ देख सकते हो यूएसडी चेंज करने का ऑप्शन है ना, तो चेंज पे आप यहाँ पर क्लिक करोगे और यहाँ पे आईएनआर सेलेक्ट करोगे तो फिर येस प्रोसीड पे मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ। अब आप देखो तो यहाँ पर देख सकते हो अब आईएनआर में हमारे फंड का वैल्यू शो हो रहा है इक्यावन सौ उनतीस रुपये का। तो अगर आपको आईएनआर में ट्रेड करना है तो आईएनआर में भी कर सकते हो इंडियन रुपीस में, या फिर आप डॉलर में ट्रेड करना चाहते हो तो डॉलर में भी कर सकते हो। मैं एक्चुअली मैं डॉलर में ज़्यादा ट्रेड करता हूँ क्योंकि इससे मुझे वैल्यू अच्छा समझ में आता है। तो अब मैं एक ट्रेड आपको लेके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं डेमो अकाउंट सेलेक्ट कर लेता हूं ताकि आपको मैं समझा सकूं कि किस तरह से ट्रेड आपको लेनी है, और आप भी जब प्रैक्टिस करोगे तो डेमो में ही आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अभी आपको देख सकते हो डाउन और अप दो ऑप्शन आपको दिख रहे हैं इस साइड में। मार्केट का मोमेंट क्या है ये पहले आपको समझना पड़ेगा। हो सकता है यहाँ से मार्केट अप जाए तो अप में आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो ये मैं देख सकता हूँ, आप देखो यहाँ पर कि मैंने यहाँ पर अप में क्लिक किया है। Let's see अब मार्केट हमें क्या दिखाने को मिलता है। तो यहाँ पर मार्केट के मोमेंट को ट्रैक करने के लिए आप इसमें क्लिक करना, तो यहाँ पर आपको शो करेगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पे फोर टोटल ये पाँच मिनट का ये ट्रेड है। ये जो ट्रेड मैंने लिया है पाँच मिनट का ट्रेड लिया है। अब आप यहाँ पर देखो ज़रा सा, ये पाँच मिनट का ट्रेड था ये, और एक परसेंट अमाउंट से हमने यहाँ पर ट्रेड लिया था। अब यहाँ पर जाएंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पर टाइम टाइमिंग शो हो रही है, और जैसे ही ये ग्राफ जो है हमारे बाइंग पॉइंट से ऊपर जाएगा तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट शो करेगी। अब आप देख सकते हो प्रॉफिट शो कर रही है ना। तो इसी तरह से आपको ट्रेड लेना है और टाइमिंग अच्छे सेलेक्ट करना है, तभी आप प्रॉफिट बना पाओगे। बाकी और भी बहुत सारे ऑप्शन है, इसी में आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कैंडल्स का ऑप्शन है और कई सारे इंडिकेटर का ऑप्शन है। इसमें आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे आपको इंडिकेटर आपको मिल जाएंगे, चाहे वो मूविंग एवरेज का हो, फिबोनाची हो, पैरेलल चैनल हो, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। तो ये सब हम बाद में यूज करना सीखेंगे कि किस तरह से इसको यूज करना है। फिलहाल हम ट्रेड लेना जानेंगे किस तरह से हमें ट्रेड यहाँ पर लेना है। तो यहाँ तक हो I hope कि सब कुछ समझ में आया होगा कि किस तरह से आपको ट्रेड लेना है। बाकी और अच्छे से समझने के लिए आपको डेमो में पहले प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तो आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा, सबसे पहले आप प्रैक्टिस कर लेना। और आज पाँच बजे हमारा फिर से सेशन चलने वाला है, तो एक तरह का डेमो सेशन ही होगा क्योंकि ओटीसी मार्केट है। जो रियल मार्केट होती है वो होती है मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे संडे एक ओटीसी मार्केट होती है जहाँ पर मैनिपुलेशन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसीलिए ओटीसी मार्केट में ट्रेड आपको नहीं करना चाहिए। अगर आपको ट्रेड करना है तो आप लाइव मार्केट में ट्रेड करो मंडे टू फ्राइडे, ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, इसी में आपका ट्रेड अच्छा जाएगा और इसी में आप प्रॉफिट बना पाओगे। बाकी कई टूर्नामेंट वगैरह है तो वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे किस तरह से ये सब आ, प्ले करना है, किस तरह से टूर्नामेंट में भाग लेना है। फिलहाल हम समझते हैं किस तरह से प्रॉफिट बनानी है, किस तरह से आपको ट्रेड करनी है। तो ये सारा प्रोसेस था। बाकी और भी कुछ जानना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आया होगा। मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।